Hello everyone, welcome to recipes by Farida. Aaj hum एक ऐसी रेसिपी बनाने वाले हैं जो बहुत ही ज़्यादा यमी और डिलीशियस बनती है और बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी ये बन भी जाती है। आज हम बनाने वाले हैं herb rice with cheese corn sauce, जो बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल रेसिपी है। तो आइए उसकी प्रोसेस देख लेते हैं। उसके लिए एक बर्तन में बटर ऐड कर लेंगे, साथ में थोड़ा सा तेल भी ऐड कर लेंगे ताकि बटर जले नहीं। इसमें गाजर ऐड करके सोते कर लेंगे, कैप्सिकम ऐड कर लेंगे और उसे भी सोते कर लेंगे। बॉईल किया हुआ corn है वो भी ऐड कर लेंगे और उसे भी सोते कर लेंगे। आप यहाँ पे अपने मन चाहे कोई भी वेजिटेबल इसमें ऐड कर सकते हो। गेहूं का आटा ऐड कर लेंगे। आप यहाँ पे मैदा भी ले सकते हो और इसे अच्छे से सेक लेंगे। गैस की फ्लेम हमें थोड़ी मीडियम टू स्लो ही रखनी है। ये आटा हमारा अच्छे से सिक गया है। अब इसमें दूध ऐड कर लेंगे और मिक्स करके थोड़ी देर के लिए कुक कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें पनीर भी ऐड कर सकते हो और अगर आप चिकन ऐड करना चाहे तो चिकन को भी बॉईल करके आप इसमें ऐड कर सकते हो। नमक स्वाद अनुसार ऐड कर लेंगे। ओरेगानो और चिली फ्लेक्स ऐड करके मिक्स कर लेंगे। चीज़ ग्रेट कर लेंगे। चीज़ आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। और ये हमारा बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल corn cheese sauce बन के रेडी हो गया है। अब जो इसके साथ हम राइस सर्व करने वाले हैं वो देख लेते हैं। उसके लिए एक कढ़ाई में बटर ऐड कर लेंगे, ओरेगानो और चिली फ्लेक्स ऐड कर लेंगे। धनिया की जो डंडी आती है वो यहाँ पे मैंने ली है, उस वो बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल होती है। थोड़ी देर के लिए सोते कर लेंगे। राइस ऐड कर लेंगे और मिक्स कर लेंगे। आप मेरी चैनल पे नए हो और आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये हमारे herb rice with cheese corn sauce बन के रेडी हो गए हैं। I hope आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी और पसंद आई है तो लाइक एंड कमेंट ज़रूर से करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना कि आपको ये मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।